सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकान को जरूर प्रेस करें जिसे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफकेशन आपको मिलता रहे इस वीडियो में मैं आपको बता हूँगा कि सोशल कंट्रोल क्या है इसका कॉंसेप्ट एजी वे में एक्जेंपल के साथ आपको समझाँगा वीडियो को एन तक देखिएगा ताकि आपको कम्प्लीट इन्फरमेशन मिल सके सोशल जो वर्ड है वो सोसाइटी से रिलेटेड है लोगों का आपस में मिल जूल के रहना एक परिटिकुलर एरिया में उनका आपस में कुछ कॉमन इंटरेस्ट होना उसको हम सोशल या सोसाइटी बोलते हैं और कंट्रोल का मतलब क्या होता है कि POWER इंफ्ल्यूएंस किसके उपर लोगों के उपर उनके behaviors के उपर उनके actions के उपर उसको हम कंट्रोल बोलते हैं अभी simple way में अगर इसका meaning देखा जाए तो social control एक technique है एक strategy है जिससे लोगों को जो society में लोग रहते हैं उनको control किया जाता है अभी ये कैसे control किया जाता है देखें अगर हमारी society में हम जिस जगह पे रहते हैं उसके कुछ rules बने हैं कुछ policies बने हैं कुछ law बने हैं कुछ disciplines बने हैं जिसको हम follow करते हैं तो अगर ये rules कुछ policies law ना हो तो क्या होगा society खराब हो जाएगी डिस्टरब हो जाएगी चोटी चोटी बात पर लोग एक दूसरे को मारने लग पड़ेंगे चूरी crime बाढ़ जाएगे ठीक है लोग बोलेंगा हम अजाद हैं हम exam नहीं देने जाएगे हमें वैसी degree मिल जाएगी ठीक है पीस जो है ना society का वो disturb हो जाएगा तो इसलिए ये जो rules बनाना ये policies बनाना ये law बनाना ये discipline बनाना इस टकनीक को इस strategy को हम social control बोलते हैं से society जो है ना control में रहती है society सही से चलती है society एक systematic way के साथ एक organized way के साथ चलती है और लोग आपस में peace में रह सकें इसलिए हम rules बनाते हैं और हमारी government ही हमारे institution ही ये rules ये policies ये law बनाते हैं हमारी बलाई के लिए justice के लिए ठीक है इनसान अभी बहुत कमजोर है अगर traffic रूलना हो तो लोग जल्दी में एक दूसरे का accident होने लग पड़े ठीक है तो ये इसका चोटा सा concept था I hope आपको clear हो चुका होगा वीडियो ची लगी हो तो subscribe और like करना मत बूलिएगा अपना बहुत किया रखिएगा दूाओं में याद रखिएगा गुडबाई